ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मेष यानी कि एरीज के लिए अत्यंत विशेष है, क्योंकि यह वीडियो है 28 October से 3 november 2024 के saptahik rashifal के बारे में। कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह मेष के लिए? जो मेरा saptahik rashifal होता है वो प्रमुखतः चंद्रमा और उनकी गति पर आधारित होता है। चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत तेज भागते हैं, सवा दो से ढाई दिन में राशि बदल लेते हैं। स्वाभाविक है कि पूरा हफ्ता जो कि सात दिन का होता है, कई बार उनका राशि बदले राशि परिवर्तन होगा। चंद्रमा बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि मन के कारक हैं, और क्योंकि मन के कारक है तो उनका प्रभाव डे टू डे एक्टिविटीज़ पर बहुत पड़ता है। और उनका इम्पोर्टेंस ये है कि जिस भी भाव में जाते हैं, जिस भी ग्रह के साथ बैठते हैं, उसको एक्टिवेट कर देते हैं, क्योंकि मन है ना। तो इसी कारण से saptahik rashifal की विशेषता बहुत बढ़ जाती है। किस प्रकार से आने वाला सप्ताह के बारे में थोड़ी गाइडेंस प्राप्त करें ज्योतिष के ज्योतिष के माध्यम से, क्या अच्छा हो हो सकता है उसका लाभ उठाएं, क्या बुरा हो सकता है उससे बच के रहें। इन सारी चीज़ों की विवेचना के लिए, जानने के लिए saptahik rashifal अति विशेष होता है। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मेष है, दोनों ही गाइडेंस के लिए राशिफल को देख सकते हैं। टेक्निकली अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते। जहाँ से आपको ज़्यादा रिलेट करता है वहाँ से आप इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं इस अत्यंत महत्वपूर्ण राशिफल का। चंद्रमा आपके छठे भाव में आ जाएंगे, यानी कि कन्या में, 28 October को रात के 8 या 9 बजे के आसपास, और 31 October 11 बजे सुबह के वहाँ तक यहीं पर ये प्रवास करेंगे। चंद्रमा का छठे घर में आना मिश्रित प्रभाव देता है। कोई रुका हुआ कार्य पूर्ण हो सकता है, रुका हुआ पैसा वापस आ सकता है, लेकिन चिंताएं बहुत रहेंगी। और यहाँ पर ग्रहण दोष हो गया क्योंकि केतु के साथ हैं, तो ये चिंताएं बहुत रहेंगी और पीछे की बातों को लेकर, पुरानी बातों को लेकर बहुत ज़्यादा मन दुविधा में रहेगा। चंद्रमा मन के कारक हैं और आपके लिए चौथे घर के स्वामी भी हैं, और इमोशंस के भाव के स्वामी छठे घर में, यानी कि हाइपोथेटिकल सिचुएशन, ऐसी मन घड़ंत कहानियां अपने मन में बनाएंगे जिनका वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं होगा और उसके कारण मन और व्यथित होगा। एक अच्छी चीज़ है कि गुरु की दृष्टि है और गुरु वक्री होकर दूसरे घर में है, तो धन संबंधित कुछ कार्य बनते हुए दिख रहे हैं। कोई लीगल कार्य टकरा था वो पूर्ण होता हुआ दिख रहा है। कार्य क्षेत्र में भी कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी उनको सॉल्व कर पाएंगे, लेकिन क्योंकि मानसिक चिंताएं इतना रहेंगी इसके कारण जो प्रॉब्लम सॉल्व होंगी वो अलग बात है, लेकिन नई प्रॉब्लम्स अपने मन में या अपने मन के कारण और क्रिएट कर लेंगे, तो थोड़ा सा बच के रहेगा। किसी को पैसा उधार मत दीजिएगा और वाणी की चंचलता पर भी ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे कभी-कभी कुछ ऐसी बातें कर सकते हैं जो लोगों को समझना है, इसलिए उन्हीं लोगों से अपनी बातों को एक्सप्रेस कीजिएगा जो आपको समझते हैं।
नवांश कुंडली बता रही है कि शांत रहने का समय है। दशांश कुंडली, कार्यक्षेत्र में जितना आराम से आगे बढ़ेंगे उतना आपके लिए अच्छा है। बिजनेस में बहुत प्रेशर रहेगा, पैसा उतना नहीं आएगा लेकिन प्रेशर बहुत रहेगा। लव लाइफ, हर चीज़ पर रिएक्ट मत कीजिएगा, यहाँ पर शांत रह सकते हैं जितना उतना अच्छा है। वैवाहिक जीवन, और कभी कभी कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना अच्छा है, तो कोई झगड़ा होता है तो फ़ौरन कॉम्प्रोमाइज़ कर लीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अत्यंत शुभ समय है, लाभ मिलता हुआ दिख रहा है, शुभता दिख रही है। जहाँ तक सेहत की बात है, पेट के रोग, इन्फेक्शन, हड्डियों के रोग और स्किन डिसऑर्डर। सर्वाष्टक में आपका बारहवां घर बली है। खर्चे थोड़े शुरुआती भाग में हफ्ते के बढ़ेंगे। चंद्रमा आ जाएंगे आपके सप्तम भाव में इकतीस तारीख सुबह के ग्यारह बजे। इससे दो दिन पहले बुध का भी गोचर हो चुका होगा और वो आपके अष्टम भाव में आ जाएंगे। चंद्रमा यहाँ पर इकतीस तारीख सुबह के ग्यारह से दो नवंबर रात के ग्यारह बजे तक प्रवास करेंगे। चंद्रमा का सप्तम में आना न्यूट्रल ही माना जाता है, आ, लेकिन क्योंकि वो आपके केंद्र भाव के स्वामी हैं इसलिए यहाँ पे आके राजयोग बनाते हैं। आ, सूर्य के साथ है जो त्रिकोणेश हैं, तो एक केंद्र त्रिकोण का राजयोग बन गया। बिजनेस में अचानक से लाभ मिल सकता है, पैसा आ सकता है, लेकिन ये अमावस्या दोष है क्योंकि सूर्य चंद्रमा साथ में है, तो बिजनेस में जहां एक और पैसा तो आएगा, वहीं नाम खराब होने की भी उम्मीद है। इवन पब्लिक इमेज का भाव भी होता है, तो यहाँ पे नाम खराब हो सकता है, थोड़ा थोड़ा ध्यान दीजिएगा। नीच के मंगल भी देख रहे हैं, ये भी उसकी प्रबलता को बढ़ा रहे हैं। आपकी गुडविल पर लोग प्रहार करेंगे। आप कुछ ऐसा कर सकते हैं, कह सकते हैं जिसके कारण आपके व्यक्तित्व पर, आपके छवि पर एक बुरा प्रभाव पड़ सकता है। तो इन सारी ही चीज़ों को लेकर बहुत केयरफुल रहना है। इमोशनली वल्नरेबल रहेंगे, आप कुछ ऐसी बातें बोल देंगे जो आपके ही व्यक्तित्व पर एक बुरा प्रभाव डाल सकती है, आपके इमेज पर बुरा प्रभाव डाल सकती है। तो ये समय बहुत केयरफुल रहने का, स्पेशली जो लोग काम करते हैं, घर से बाहर निकलते हैं, सोशल लाइफ है जिनकी, क्योंकि ये सप्तम भाव सोशल लाइफ का भी होता है और आपकी पब्लिक इमेज का होता है। तो यहाँ पे कुछ ऐसा हो सकता है जो आपकी पब्लिक इमेज पर एक बुरा प्रहार कर सकता है, तो बहुत केयरफुल रहने की आवश्यकता है यहाँ पर। आ, यही मैं कहूँगा कि अगर आप, आप ऐसा, आपका ऐसा व्यक्तित्व है कि आपको बहुत लोग जानते हैं तो, तो सबसे ज़्यादा केयरफुल रहेगा। जितना शांत रह सकते हैं, जितना कम बोल सकते हैं, उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। हाँ, ये है कि मंगल आपके लग्नेश हैं और चौथे घर के स्वामी हैं, कुछ प्रॉपर्टी आदि खरीदना चाहते हैं, सॉरी चौथे घर में बैठे हैं, स्वामी नहीं, कुछ प्रॉपर्टी आदि खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए योग यहाँ पर बहुत अच्छा बन रहा है। नवांश कुंडली बता रही है कि घर में हारमोनियस एक एटमॉस्फेयर रखिएगा, क्योंकि लड़ाई झगड़े होने की संभावना है। दशांश कुंडली कार्य क्षेत्र में थोड़ा सा उदासीनता रहेगी, जैसा मैंने कहा नाम खराब करने का लोग प्रयास करेंगे। बिजनेस गुस्सा बहुत आएगा, इसके कारण बना बनाया काम खराब कर देंगे, तो एग्रेशन पर कंट्रोल। लव लाइफ थोड़ी सी क्रिएटिविटी लाइए क्योंकि चीज़ें बहुत बोरिंग होती हुई दिख रही हैं। वैवाहिक जीवन चेंजेस की आवश्यकता है, अब अपनी पूरी परिस्थितियों को थोड़ा सा बदलिए, क्योंकि यहाँ पे भी सेम ही कहूँगा कि बहुत बोरिंगनेस और बहुत स्टेगनेशन सा दिख रहा है। स्टूडेंट्स ठीक ठाक सा समय है, यहाँ पर कुछ अलग मत कीजिएगा। सेहत की जहाँ तक बात है, जिनको बीपी की प्रॉब्लम है, किडनी गॉल ब्लैडर का कोई रोग है या हड्डियों का रोग है, उनकी दिक्कत बढ़ेगी। सर्वाष्टक में आपका फिर से बारहवां घर बली है। विदेश संबंधित कुछ काम करते हैं, लाभ होगा, लेकिन खर्चे तो यहाँ पे भी ज़्यादा रहेंगे। 2 november सुबह के करीबन 11 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके, सॉरी 2 november रात के करीबन 11 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके अष्टम भाव में, यानी कि वृश्चिक में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। अब देखिए यहाँ पे कितना प्रभाव चंद्रमा पर है। आ, नीच के चंद्रमा, बुध के साथ चंद्रमा जो हमेशा कंफ्यूज करते हैं, दूसरा अष्टम के चंद्रमा, तीसरा शनि की दृष्टि जो विषदोष बनाता है। तो हफ्ते का अंतिम भाग आपके लिए काफ़ी अनसर्टेनिटी लेके आ रहा है। मन बहुत व्याकुल रहेगा, मन बहुत परेशान रहेगा। ये एक टेस्टिंग फेज होगा आपका। हफ्ते का जो अंतिम भाग है ना, आपके लिए बहुत टेस्टिंग होने वाला है। गलतियां भी हो सकती हैं, वाणी पर कंट्रोल नहीं रहेगा। वाणी के स्थान में ऑलरेडी वक्री गुरु हैं और ये सारे ग्रह अष्टम से बैठकर वाणी के स्थान को देख रहे हैं। हाँ, जब भी अष्टम भाव से कोई भी ग्रह दूसरे घर को देखता है, हमेशा कोई भी ग्रह अगर अष्टम में बैठेगा दूसरे घर को देखेगा ही। अचानक से धन प्राप्ति के योग बन जाते हैं। यहाँ पे शुक्र भी हैं जो खुद धनेश हैं, तो धन प्राप्ति के योग बन जाते हैं, लेकिन बहुत व्याकुलता रहेगी, गलत निर्णय ले लेंगे, गलत लोगों पर भरोसा कर लेंगे। शनि की दृष्टि भी है और ये इंडिकेट कर रही है कि थोड़ी सी उदासीनता भी रहेगी। तो हफ्ते का अंतिम भाग आपके लिए बहुत टेस्टिंग रहने वाला है। एकमात्र चीज़ है कि गुरु की दृष्टि है, भले ही वक्री है, लेकिन गुरु तो गुरु है। तो थोड़ा सा पूजा पाठ, धर्म, अगर आपके कोई गुरु हैं, आध्यात्मिक गुरु या कैसे भी गुरु, तो उनका थोड़ा सानिध्य लीजिए, उनसे बात कीजिए, अवश्य उससे आपको सफलता या एटलीस्ट इस प्रॉब्लम से निकलने का कुछ ना कुछ अवसर प्राप्त होगा। गुरु ही हैं जो तार सकते हैं। नवांश कुंडली बता रही है कि पुरानी गलतियां सामने आएंगी, आपको ना रियलाइज होगा कि हाँ मैंने ये कर दिया था, वो कर दिया था। अब वो तो खैर खैर पास्ट है, लेकिन हाँ कभी कभी रियलाइजेशन होता है और फिर बहुत बुरा लगता है। दशांश कुंडली, कार्य क्षेत्र में आपका लाभ उठाया जाएगा, आपका फ़ायदा उठाया जाएगा, थोड़ा सा बच के रहेगा। आपके आसपास कई ऐसे लोग हैं जो आपके पीठ पीछे बुराइयां करते हैं, सामने बहुत अच्छा रहते हैं। बिजनेस, कुछ चेंजेस का मौका मिलेगा, आ, शायद कुछ नुकसान हो रहे हैं या चीज़ें उस स्पीड से आगे नहीं बढ़ी जैसा आपका एंटिसिपेशन है, तो उसको बदलने का मौका मिलेगा। लव लाइफ अंडरस्टैंडिंग अच्छी रखिएगा क्योंकि मिसअंडरस्टैंडिंग के योग बहुत है। वैवाहिक जीवन कुछ भी अलग नहीं करना, जैसा चल रहा है वैसा चलने दीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, चेंजेस लाने पड़ेंगे आपको, तभी आपके काम पूर्ण होंगे। आपको अपने पूरे व्यक्तित्व में, पूरे लाइफस्टाइल में चेंजेस लाने पड़ेंगे। सेहत के अनुसार इन्फेक्शन, गले के रोग, लिवर के रोग और आंखों दांतों के रोग तंग कर सकते हैं। प्राइवेट पार्ट्स जुड़ी प्रॉब्लम तंग कर सकती है। सर्वाष्टक में आपका छठा भाव अत्यंत बली है। बहुत कंफ्यूजन और बहुत फ्रस्ट्रेशन आपको रहेगी हफ्ते के अंतिम भाग में। ये हफ्ता थोड़ा सा आपके लिए मेंटली टफ रहने वाला है क्योंकि चंद्रमा को कोई रिस्पाइट नहीं मिल रहा। छठे घर में अमावस्या दोष फिर अष्टम भाव में, तो हर जगह थोड़ा सा चंद्रमा का प्रभाव नेगेटिव ही है। उपाय के स्वरूप में हनुमान चालीसा का दो बार पाठ कीजिएगा, बजरंग बाण का एक बार पाठ कीजिएगा और बजरंग बली को मिश्री का भोग लगाइएगा। आशा करता हूँ कि वीडियो काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।